प्रश्न ये कह रहा है दोस्तों, दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए, सॉरी यहाँ पे देखिए, ये अगला संख्या नहीं है, यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों गलत संख्या कौन सा होगा। देखिए इसमें पूछ रहे हैं ना अगला संख्या ऐसे होता है प्रश्नवाचक चिन्ह रहता है, लेकिन इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है। यहाँ पे कह रहा है दी गई श्रृंखला में अगला संख्या नहीं, गलत संख्या इसमें बताना है। क्या दोस्तों, गलत संख्या, गलत संख्या क्या होगा ये पूछ रहे हैं। तो देखिए गलत संख्या कैसे बताएंगे, पहले आप क्या करेंगे, श्रृंखला की संख्याओं को दोस्तों ध्यान से देखिए, श्रृंखला की संख्याओं को देखिए, एक है, दो है, तीन है, पांच है, सात है, चौदह है, तेईस है, उनतीस है। अगर दोस्तों आप ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो आंसर मिल जाएगा। देखिए आपको ऐसे नहीं देखना है एक के बाद दो, दो के बाद तीन, पाँच, सात, चौदह, तेईस, उनतीस, ऐसे नहीं सोचना है आपको दोस्तों। कैसे सोचना है, देखिए एक, दो, तीन, पाँच, सात, चौदह, तेईस, उनतीस है ना। ये दोस्तों जो चौदह है, ध्यान दीजिएगा, ये दोस्तों एक भाज्य संख्या है। बाकी जो दोस्तों एक, दो, तीन, पाँच, सात, तेईस और उनतीस है, ये क्या है दोस्तों, ये अभाज्य संख्या है। क्या है दोस्तों, ये अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या दोस्तों क्या होता है बताइएगा। अभाज्य संख्या दोस्तों संख्या होती है जो एक से और स्वयं से कटे, अन्य किसी भी संख्या से दोस्तों उसमें भाग ना जाए। कहने का मतलब ये है, देखिए आप दो में एक से देखिए एक में, दो में, ती, तीन में, पांच में, सात में किसी अन्य संख्या से दोस्तों भाग नहीं दे सकते, एक से और स्वयं से ही कटेगी। जबकि ये दोस्तों जो चौदह इसमें दिया है ना, चौदह, आप इसको दोस्तों एक से तो भाग जाएगा ही जाएगा, दो से भी चला जाएगा, सात से भी जाएगा दोस्तों, चौदह से भी, यानी दो और सात दो ऐसी संख्या है, इससे भी भाग चला जाएगा। यानी ये क्या है दोस्तों, ये एक भाज्य संख्या है, बाकी जो इस श्रृंखला में संख्याएं हैं अभाज्य। इसलिए दोस्तों क्या होगा, इस श्रृंखला का चौदह गलत संख्या हो जाएगा। देखिए चौदह किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में है आपका। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे।